WhatsApp के delete message वापस कैसे लाएं? किसी ने आपको message किया और वो message आपके पढ़ने से पहली उसने delete कर दिया या फिर आपने उसको देखा तक नहीं तो आप कैसे उसको जो देख सकते हैं अगर उसने delete for everyone भी कर दिया है कहने का मतलब है कि आप उसको देख नहीं पहा है message क्या था और उसने delete for everyone कर दिया है उस व्यक्ति ने तो आप उस message को वापस ला सकते हैं इसके लिए आपको कोई भी WhatsApp पे जाके जो है WhatsApp का backup वगारा नहीं लेना है चैट का backup नहीं लेना है चलो बिना किसी देरी के शुरू कर देते हैं इस वीडियो को दोस्तों इदिया आपने WhatsApp का कोई भी message delete कर दी है फिर चैट हो सकती है फिर फोट फिर वीडियो सब कुछ आप recover कर सकते हैं एक click के अंदर आपको कोई भी application डाउनलोड नहीं करनी है यह आपके phone में setting है जी हाँ दोस्तों आपको setting enable कर दो आपके automatically WhatsApp के delete message photo video सब कुछ वापस ला लेंगे आप और इसके लिए आपको कोई application इस्तमाल नहीं करनी है और नहीं यहाँ पर आपको कोई भी इस तरीके की चीज़ नहीं बताऊंगा जो कि आपको इधर उधर website पर जाके करनी पड़ी कुछ भी नहीं करना है जश्ट आप इस वीडियो को end तक देखे और आपको backup भी नहीं करना है कई लोग आपको WhatsApp पे लिजाके इसका backup बगार बता रहे हैं बैक अप करने से कुछ नहीं होगा मैं आपको बता जाता हूँ क्या करना है जैसे को किसी ने डिलीट कर दिया हैं तो आप इसको कैसे देखेंगे ठीक है और यदि जैसे कि होता है कि कई बार किसी बोला भाई message भेज देया कि कोई भी आपका परसन हो सकता है वो message भेजकर delete कर देता फटा फटसे तो आप कैसे इसको recover करेंगे बैपर यहां से वापुस ACT लाएं गें फो जांप्ल मेरे पास यह दो फोन हैं यह फोन हो सकता है और इस फोन से मेरे वटसाप के वोटसाप पर मैसेज करूंगा और यहीं से पर यज़िप कर दुधा तो जैसे कि में फोन कर दूँगा trail इसे लिख देता हूँ, ठीक है, कुछ भी लिख देता हूँ, ठीक है, अब क्या होता है, जैसे कि यह वाला message इसने डिलीट कर दिया, इस तरीके से जाके यहाँ पर डिलीट फोर एवरिवन कर दिया, तो अब मैं कैसे इसको देखूँगा, वो इस वीडियो में बताने वालों इसके लिए करना है, जैसे कि यहाँ पर इस तरीके से जाओ, सबसे पहले, जैसे कि इस वेक्ति ने कुछ भी आपको बेजाता आप देखनी पाए, तो आप अपने फोन की सैटिक्स पर जाओ, यहाँ पर आपको सर्च करना नॉटिफिकेशन, ठीक है, अब ऐसा आप इसको अब आपको क्या करना है, जैसे कि इस वेक्ति ने आपको मैसेज किया, जैसे कि मैं लिखता हूँ हाँ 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 इस तरीके से इसने मैसेज किया, अब जैसे कि आपने इसको देख नहीं पाया और इसने डिलीट कर दिया, जैसे कि मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, इस तरी जैसे आप notification हिष्टी लिखते हैं आप सभी को देख सकते हैं यहां पर देखने को मिलेगा notification हिष्टी यह देखो यह जो message यहां से delete हुआ है यह देखो कितने भी मैंने भेजा था वो same to same यहां पर time आ रहा है लिए mai. आप बीको यहां से delete हुआ है लिए जेसे बहुत सही तरीका आप जैसे इस वाले phone में भीज तो मुझे कैसे पता चलेगा तो इस तो भायद window आप बार ही कहे की भाई इस वाले phone से यस वाले phone भीज खेंकर दिखा फिर यह setting कैसे होगी बता तो जैसे कि इस न भी जिस फोन में आपको देखने है तो आपको क्या क्या गैना, उसी फोन में ये Settings को Enable करो जाके Settings फे जाओ, यहां पर लिखो Notification History जैसे आप Notification History लिखेंगे ये automatically आपको देदेगा Notification History सभी के फोन में ये देखो, इसको आप लिखो जैसे आप option इन आपल इने सbenस रहत करें जैसे कि घृशिय को करें बहुंन है दिदक को देखा रहते हुआन कि आप कर्म के करें जैसे मैं हेसे हिश्टी होगा अब घिखर ठीक on इसको इहां से दिलीर करें लिपांब जैसे कि यहां से त्टी देखो है और एक और तरीका आ गया वर्साप पर जैसे कि आगर आप किसी को message करते है अगर आप से delete हो जाता है तो आप यहां पर कर सकते हैं इस तरीके से delete करोगे ना तो यहां पर जैसे delete for everyone करा तो आपको यहां पर undo का option आ जाता है मैं आपको दिखाता हूँ जैसे कि for example मुझे यह वाला message इस तरीके से भेजा इसको और मैं इसको delete कर देता हूँ जैसे कि यहां पर इस तरीके से delete कर दिया बता है जो setting वाला तरीका बता है यह सबसे best है आप इसमें किसी भी type का message को देख सकते हैं वापस ला सकते हैं वर्सा पे तो I hope मैंने आपको बहुत ही एच्छे तरीके से बताया जदी आपको कुछ पूछने है तो please comment box में पूछ लो दोस्तो I hope यह video आपके लिए काफी ज़ में thank you so much guys